Today Pakistan collapsed like their economy.
Pakistan wants to know
Number one ODI batsman की ले ली। नंबर वन ओडीआई बॉलर ने विकेट।
ये बिल्कुल सही बैठ रहा है।
और और इंडिया के पास ट्वेल्थ मैन के नाम पर क्राउड था। पाकिस्तान के पास मरास इरासमस। और मरे इरासमस?
मरे रासमस पता नहीं बहन तो क्या नाम क्या नाम है यार। मरे रासमस।
मरास इरासमस यही नाम है मेरे ख्याल से तो।
जो भी है बेकार ही है भाई।
और फिर भी इंडिया और फिर भी इंडिया के सामने पाकिस्तान को सरेंडर करना पड़ा। Like the wars we have fought with them और आज इंडिया ने मैच जीतकर एक स्टेटमेंट दे दी कि इस World Cup को हम डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट जीतने वाले हैं। बस न्यूजीलैंड का पत्ता साफ़ करना होगा हमें। आओ लेट्स गेम और आज हमारे साथ <laughs> और आज हमारे साथ Abhishek Sinha है क्रिकेट एक्सपर्ट बहुत बड़े। <laughs> आप पहली बार इन्हें देख रहे हैं और आप हमेशा देखते रहेंगे। कश्मीर फाइल्स में आए थे उस टाइम पे पॉलिटिकल एक्सपर्ट थे।
Low budget expert expert in all departments.
आज ही क्रिकेट एक्सपर्ट है। नहीं जेन्युइनली बहुत बड़े क्रिकेट एक्सपर्ट है। क्रिक बस स्टार स्पोर्ट्स सारी जगह पे इनके कॉन्टैक्ट्स
Duggal ऐसा क्रिक हीरोज पे भी है।
यस तो आज हमारे साथ ईश्वर चंचल नहीं है क्योंकि वो घर पे बिज़ी है अपने अपने कामों में। Welcome to the Honest Jam guys आपका स्वागत है एक और नए एपिसोड में। मौज लो रोज लो नहीं मिले तो खोज लो। इंडिया ने पाकिस्तान को पेल दिया है।
ये लिखा तो था तूने छह महीने पहले से जिस चीज़ के लिए बहन इंतज़ार करा खोदा पहाड़ निकला बाबर भोसड़ी। <laughs> मतलब छह महीने से बिल्डअप हो रहा था जिस चीज़ का बता यार।
और एशिया कप की वजह से इसका हाइप भी कम हो गया यार।
भाई एशिया कप में औकात तो पता चल गई थी पर World Cup तो World Cup होता है ना फिर ऊपर से फिर अभी पाकिस्तान भी फॉर्म तो था ही बट बहुत ही घटिया मैच जिसको कहते हैं ना मतलब एक तरफा कर दिया इंडिया ने बिल्कुल।
हम्म। हम्म।
मतलब अच्छा भी लग रहा है ख़राब भी लग रहा है सबका लॉस ही हुआ है। बेचारे वो साठ साठ हज़ार लेके एक, एक दिन का रूम लेके।
मतलब मैं मैच से पहले क्या था कि मुझे थोड़ा सा एक्साइटमेंट थी कि मैच है भाई साहब तगड़ा।
हाँ।
थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा थी। टॉस पे रवि शास्त्री बोलता in my blue corner Rohit Sharma in my pink in my green corner Babar Azam.
हाँ। हाँ हाँ।
मेरे को लगा यार भैंस की आकाश तो मैच तगड़ा ही होगा। और एक लाख स्टेडियम में लोग भाई साहब।
नहीं स्टार्टिंग भी ऐसी हुई ना कि जैसे है कुछ तो है आज मूड में है।
हाँ जब जब बाबर आज़म और रिजवान रन बनाने लग गए मुझे लगा यार ये तो तीन सौ टपाएँगे।
अब्दुल्ला शफीक बाबर ये बुमराह को सीधा उसने मारा है उठा के कोहली वाला शॉट बिल्कुल स्ट्रेट में सर के ऊपर से।
हम्म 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 एग्जैक्ट कॉपी नहीं कोहली वाला तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था।
हमें लगा भाई वो बाप तो बाप ही फिर तो वो तो फिर वही बात है गधे और घोड़े को कैसे कंपेयर कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
पच्चीस या तीस से लेकर डेढ़ सौ तक एक फ्लो में गया है बिल्कुल मैच है ना?
हम्म ऐसा लग रहा था कि डोमिनेट कर रहे कितना अच्छा विकेट है।
धीरे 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 और चाचू इफ्तिकार आएगा नीचे और फिर पेलेगा इनको ऐसा लगा।
इफ्तिकार का मुझे पता है देख के क्या लगता है कि ये सही में बहुत ज़्यादा खतरनाक आदमी है और ये पीटता हाँ वैसे तो बात करने में बोला है पर ये अपने बाल को वो पीटता होगा ऐसा ऐसा।
भोला है। बहुत। हाँ हाँ वो थोड़ा बोलना नहीं चाहिए पर वही है पर थोड़ा लगता है आतंकवादी टाइप का।
बेल्ट हो जाता है।
यार इतनी ज़बरदस्त फील्डिंग करी है आज तो, तो दिखाया था तेरे को हाईलाइट में।
अच्छा पाकिस्तान वालों ने।
<laughs> एक तो इमाम उल हक ने चौका रोक दिया बाउंड्री इधर कर दी भाई कि चौका नहीं हुआ बाउंड्री इधर।
गिर गिर पड़ रहे।
उसने खुद जान मतलब बाउंड्री लगा दी इधर से। शाहीन अफरीदी एक हाथ से रोकी दूसरे हाथ से चौका कर दिया। आज मूड में थे हमारे।
ये इनकी यूएसपी है। और तुझे और तुझे पता पाकिस्तान वाले दुखी इसलिए नहीं कि वो मैच हार गए।
तो
वो दुखी इसलिए उनके ग्राउंड में दिल दिल पाकिस्तान गाना नहीं बचा।
बे यार एक तो उनके पास वैसे ही कुछ नहीं है एक गाना था ओरिजिनल वो भी नहीं बजाया।
इंडिया के बॉलर्स की बात करते हैं चल।
बॉलर्स की बात करते हैं आओ। कहाँ से शुरुआत करें?
मतलब ये
पहले ओवर से? <laughs> पहली पाँच बॉलों में मतलब पता चल गया था हाँ बुमराह भाई आज लेगा।
लेगा पर उसके बाद तो भाई वो देने लग गए।
इनकी ले लेगा। और शाहीन की पहली बॉल में पता चल गया था आज ये छांट कुछ नहीं लेगा <laughs> ये दे के जाएगा बहुत कुछ आज।
Rohit Sharma ने जब पहली बॉल पे मारा मैं कहा आज तो भाई स्टेटमेंट देने ही उतरा है।
आज ये मतलब हो जाएगा शाहीन की सेल्फी रह गई आज उसको लेनी थी पाँच विकेट लेने के बाद।
हम्म, हम्म, हम्म,
रह गई। <laughs> पता नहीं अगला खेल पाएगा।
अपनी टीम वालों के साथ ले रहा हूँ सेल्फी।
और भाई नहीं वो लंगड़ा लूला भी तो है उसके हर दूसरे मैच में तो इंजरी हो जाती है पता नहीं अगला World Cup खेल पाएगा कब लेगा सेल्फी।
हम्म। और लो और पाकिस्तान वाले कंपैरिजन करते हैं मतलब बहुत सारे लोग कंपैरिजन करते हैं बुमराह और शा, शाहीन शाह अफरीदी का।
शाहीन अफरीदी का।
अरे भाई यार मतलब कि
फिर क्या बोला जाए भाई शाहीन शाह अफरीदी की टेस्ट की परफॉर्मेंस निकाल और बुमराह की टेस्ट की निकाल। एक फास्ट बॉलर फास्ट बॉलर की औकात पर चलती है जब वो सात ओवर का एक स्पेल डालता है ना आठ ओवर का एक स्पेल डाल वो टी ट्वेंटी में चार तुम्हें करानी है वो बिल्कुल जान लगा के एक सौ उनचास फेंक देता है।
भले ही हमारा लौंडा इंजर्ड जाते रहता है पर फिर भी। हम्म। हम्म हम्म हम्म
उसी में उसके पहले दो ओवर मेन होते हैं स्टार्टिंग वाले उसके मिडिल मिडिल ओवर्स के ज़रा वो निकाल स्टैट्स मतलब दस से लेकर चालीस के बीच के शाहीन अफरीदी। भाई साठ के आसपास का एवरेज है।
हम्म हम्म
बैट्समैन का नहीं बॉलर का एवरेज है साठ का। <laughs> कभी खुश हो रहे हो पाकिस्तान वालों। <laughs> तो वही है तो भाई इतना डिफरेंस और बुमराह भाई के देख ले सिराज के देख ले सिराज के बढ़िया रिकॉर्ड पाएँगे शाहीन अफरीदी से तो।
हम्म।
और ये पहली बार हुआ है कि ये जो भोसड़ी के ये पाकिस्तानी बोल <laughs> मतलब जो पाकिस्तानी मतलब बोलते थे भाई कि इंडिया के पेसर आते बड़ी दूर से और धीरे करा देते हैं भग के। है ना भागने वाले पेसर।
अब पता लग रहा है इन्हें।
भागने वाले क्या बोलते उसको? स्लो फेंकने वाले पेसर या जो भी कह ले भग के आने वाले भग के आते दूर से और स्पिनर स्पिनर की तरह ऑफ़ कटर फेंकते हैं।
हम्म हम्म आज सिराज ने क्या
आज पहली बार ऐसा था कि हसन अली 125 की स्पीड 132 की स्पीड से ये डाल रहा था तेरा अफरीदी।
हम्म हम्म।
एक हारिस रऊफ बेचारे ने गूदा लिया थोड़ा सा तो उसको उसने वैसे ही रोहित ने
फेल दिया। इसमें बाद में आएँगे बैटिंग में बाद में आएँगे।
मतलब सिराज भाई भाई साहब इसको बोलते हैं अपवर्ड किसी का करियर ऐसे जाता है ना बूम पे।
पहले सिराज पे आ जाते हैं। ओ भाई साहब। हम्म हम्म हम्म, भाई साहब मतलब कि जब उसने बाबर आज़म को बोल दिया उन्होंने कहा यार ये था विकेट तो भाई साहब सही में।
हम्म।
मतलब इन स्विंगिंग बॉल भाई उसके बैट और पैट के बीच में से निकल गई वाह।
या तो अपने इंडियन बॉलर का स्टैंडर्ड बहुत उठ गया या तो ये बाबर बहुत या तो बाबर बहुत ओवररेटेड है भाई।
हमारे इंडियन बॉलर्स भाई
हार्दिक पांड्या ने बोल्ड मारा बंदा कैच होता है ऑफ़ में मारते हुए कवर शुभमन गिल आउट हुआ।
हम्म
भाई शॉट देखा शुभमन गिल का जिसपे कैच आउट हुआ?
हम्म हम्म।
बाबर आज़म बोल्ड हो रहा है भाई हमारे बिल्कुल पार्ट टाइमर से बोल्ड हो जा रहा है हमारे एक तरीके से।
तो अभी देख अभी Babar Azam number one ODI ranking में तो आमिर मतलब इनका शो चलते रहते हैं ना पाकिस्तान में तो मोहम्मद आमिर भी बैठा होता है एक पैनल में तो उससे पूछ
हाँ। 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 ये वो इमाद वसीम के साथ बैठता है शायद।
हम्म ऐसा ही कोई शो है उसमें उसमें मोहम्मद आमिर बैठा हुआ था तो फिर उससे पूछ मतलब नंबर वन ओडीआई बैट्समैन के ऊपर बहस चल रही थी कि फिर विराट बाबर और विराट कोहली का कंपैरिजन चल रहा था तो फिर वो वो बोलता कि बाबर आज़म ने जितने भी ये रन बनाए हैं, यहाँ पे हमारे साथ बी टीम खेलने आ रही है हर एक की, ऑस्ट्रेलिया की बी टीम आ रही है, उनमें वो रन बना रहे हैं, सबसे ज़्यादा मैच ये खेल के ऊपर चले जा रहे हैं, वो रन नहीं है, ये तो ऐसे ही है।
हाँ। हम्म हम्म। हाँ देखा है मैंने वो I think और वो सब में जाता है। उसने बिल्कुल सही बात कही भाई कि पहली बात तो भाई लोग इवन जो कंपेयर इसको बाबर भैया को इससे भी करते यार हम सिराज पे तो आ ही नहीं रहे वापस।
स्पीटिंग फैक्ट्स ब्रो हाँ।
ये ये बाबर भोसड़ी का ज़्यादा फुटेज नहीं ले जा रहा हमारी वीडियो में।
सिराज पे
आज तो कुछ किया भी नहीं है। चल
सिराज चल जल्दी सिराज का खत्म करते हैं फिर आएँगे इन दोनों पे।
सिराज सिराज का अगर किसी को जाता है ना भाई तो ऑब्वियसली सबको पता है कोहली कोहली की वजह से जाता है।
सिराज। हम्म।
नहीं तो सबने राइट ऑफ़ किया था उस बंदे को आईपीएल में।
और और देख और अभी मुझे हाल ही में मतलब कि एक चीज़ खटकने लगी है बॉलर का एग्रेशन ना साला खत्म हो गया है। बाउंसर मारते हैं हेलमेट पे लग गई।
एक सिराज लगता है थोड़ा सा ना।
वही मैं उस पर आ रहा हूँ और बाउंसर मारते हैं हेलमेट पे लग गई जाते हैं पूछते हैं और लगी तो नहीं भाई लगी तो नहीं भाई गले मिलते ये हाथ वाथ मिलाते हैं ठीक खड़ा रहे कंधे पे हाथ मार दिया ऐसे चले गए।
हम्म,
एक सिराज ही लगता है मुझे अभी कि भाई जो बॉल डालता है और विराट कोहली तेरा एग्रेशन मारता है मारना मारना भाई।
वो तो ऐसा लगता है कि भाई कभी कभी 128 पे भी डालता है ना तब भी ऐसा लगता है हाँ।
ओए भाई साहब। हम्म। बॉलर तो यार ऐसे अच्छे लगते हैं एग्रेशन वाले और सिराज उनमें से एक है हाँ।
फास्ट बॉलर खासकर हाँ सिराज और ज़रूरी है ये ओडीआई क्रिकेट के लिए नहीं तो क्रिकेट के लिए तो एटलीस्ट।
हम्म हम्म हम्म। और कुलदीप यादव क्या निखर के आया इस World Cup में भाई।
नहीं तो कुलदीप यादव पता नहीं वही है अंधों के बीच में काना राजा उस समय उसके बेचारे की वैल्यू नहीं थी।
हम्म।
बिल्कुल मतलब एक आईपीएल खराब गया था बेचारे का पर उसने मेहनत करी है मेहनत करी है।
हम्म हम्म हम्म। मतलब जब वो बॉल डालता है तो मुझे लगता है कि यार ये ना पूरा घुस के डाल रहा है भाई साहब ये ले जाएगा ये पूरा घुसा हुआ है गेम में और फील्डिंग भी अच्छी करता है।
ये ले जाएगा ले जाएगा ले जाएगा। उसको कोई पेल भी नहीं पा रहा है वैसे मार भी ऐसा एक तरफा नहीं मार पा रहा है उसको जैसे और पिट जाते हैं यार स्पिनर जैम्पा को देखना 110 रन 102 रन ऐसे ऐसे खाता है।
हम्म। हम्म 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 हम्म, हम्म। और बुमराह तो सदाबहार।
भाई बुमराह तो यार वो तो गोट बन चुका है इतने छोटे करियर में।
बस वो इंजर्ड इंजर्ड ना हो तो गांडी फाड़े रखे भाई सारी टीमों की।
यार उसका थोड़ा वही है एक्शन का इशू है नहीं तो अभी जो हम दो टी ट्वेंटी World Cup नहीं जीते या एशिया कप के पहले मैच में पहले राउंड में जो वो गए थे यार पिछली बार जो श्रीलंका जीती थी एशिया कप हम सेमीफाइनल भी क्वालिफाई नहीं कर पाए थे सिर्फ़ बुमराह की वजह से।
हम्म। हम्म। हम्म।
बुमराह रहता है तो ऐसा लगता है आखिरी के दस ओवर में अगर पचास भी चाहिए ना और भले से चार विकेट भी है उनके या पाँच भी बाकी हैं इन पे ना लगते।
हम्म।
वो नहीं मारने देता यार।
वही।
कभी देखा है बुमराह को किसी ने डोमिनेट किया हो कि एक एक तरफा बिल्कुल कर दिया हो बिल्कुल किनारे कर दिया हो।
और
स्टार्क तक को पिटते हुए देखा है मैंने। रोहित शर्मा ने इतना मारा था उसको ऑस्ट्रेलिया में इंडिया में और डबल सेंचुरी भी तो है ऑस्ट्रेलिया के साथ।
टाक तो पिट रहा है भाई।
वही है, कुलदीप पर अभी अपने ग्रेटेस्ट फॉर्म में अभी तक के।
अब तो हम्म मैं क्या कह रहा था?
बुमराह पे आ गया था भाई तू।
बुमराह तो चला गया।
अपना ये इसको कैसे भूल गया ईद का चाँद अपना हार्दिक पांड्या।
हार्दिक पांड्या।
ए ओ भाई क्या क्या मंत्र फूका पता नहीं।
बहुत इसका भी अच्छा स्ट्रॉन्ग कमबैक मैं कहता हूँ सही में।
बंगाली मैजिक करा आज उसने कुछ।
<laughs> पाकिस्तानी की ग्राउंड फाड़ दे बॉल फाड़ दे ये वो।
<laughs> गंदे लोगों की गंदी सोच, माँ का भोसड़ा मादर चोद। जय जय माता दी करके फेंक दिया उसने।
मैं कहाँ से लाता है
ये एक गुलजार है, एक सिन्हा जी है, दोनों का ऑन द स्पॉट बनता है। <laughs> तो वही है। तो उसने क्या मंत्र फेंका मतलब हम भी करते हैं यार बॉलिंग पर ऐसा कभी कभी ना इंस्टिंक्ट फीलिंग भी आती है अंदर से कि साला जैसे मलिंगा था हर बॉल चूम के जाता था है ना?
हम्म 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 हम्म
अब ये हार्दिक पांड्या रेगुलर नहीं करता, ये फ़र्स्ट टाइम ही देखा है भाई हमने, पर उसने क्या बहनचो बोला, कुछ तो उसने बोला।
<laughs>
और उसने भी एक ही बार रिप्ले दिखाया भाई, और साला उसने माँ की तो सुना ही दिया कुछ <laughs> करके।
हाँ हाँ
अब वो रिजवा, अब वो इमामुल हक के लिए था या किसके लिए था या बॉल के लिए था पता नहीं, उसके पिछली बॉल पे चौका खाया था भाई ने, या श्रेयस अय्यर के लिए था, <laughs> उसके हाथ से छूटी थी बॉल, उसके नीचे से गई थी।
और बॉल फेंक दी। आहा।
तो वही है, अब देख लो भाई अपना अपना हिसाब है बाबर का तो।
ओ भाई। और और तो पता है शार्दुल ठाकुर मुझे टीम में इतना अच्छा नहीं लगता पर फिर मैं ये सोचता हूँ कि यार ये बंदा लकी है कभी विकेट ले जाता है।
वो लक्की है यार, लक्की है वो, उसको रखो यार, उसको ऐसे ही रखो ना बॉलिंग कराओ ना बैटिंग। आज दो ही ओवर तो कराए उसने पूरे मैच में कुछ किया है, पर भाई वो अच्छा लगता है क्योंकि वो हंसता नहीं है एक तो, पर कभी कभी हंसेगा बिल्कुल, जब बहुत ही कुछ कर लेगा ना तब हंसता है जाके, नहीं तो भाई डेड है बिल्कुल डेड।
पर मैं उसकी जगह मोहम्मद शमी को देखना ज़रूर चाहूँगा। या आर अश्विन आ जाए।
शमी यार, शमी को पता क्यों नहीं रोक रहे हैं अभी तक, कोई वैसी सीमिंग विकेट मिली नहीं ना।
हम्म।
शमी ऐसा बॉलर है हल्की सी सीमिंग मिल जाए, वो तो विदाउट सीम ही उसकी सीम पोजीशन वर्ल्ड में सबसे बेस्ट है, नहीं तो हल्की सी सीमिंग मिल जाए ना, हल्की सी भी घास, उससे बेस्ट कोई नहीं है भाई सीम में तो।
हम्म हम्म हम्म। भाई साहब मतलब सीम बॉलर।
ये साले अफरीदी वफरीदी पैंतालीस ओडीआई है अफरीदी के, पैंतालीस छियालीस कुल, इनको गोट बना देते हैं, वो दो दो सौ विकेट लेके बैठे हैं हमारे शामी, बाल झड़ गए बेचारे के, बीवी छोड़ गई, इज्जत देते नहीं भाई बंदों को।
<laughs> हाँ सही कह रहा है भाई।
शिखर धवन जा, बाबर से बढ़िया प्लेयर हमारा शिखर धवन है, इंपैक्ट प्लेयर तू नाप लियो कभी भी इंपैक्ट किसी का।
हाँ कि और बेचारे कितने टफ टाइम से गुजर रहा है वो भी।
ऊपर ना बीस ओवर में, पहले बीस ओवर में ये लोग इंडिया के लिए मैच बना दिया करते थे और ये बिल्कुल डुबा देते हैं भाई साहब।
हम्म।
बिल्कुल बता, आज इतना बढ़िया ओपनिंग पाकिस्तान की आई, तेरे को बेसिक डिफरेंस आज के मैच में क्या लगा इंडिया पाकिस्तान के बीच में?
भाई। भाई इंडिया तो मतलब कि ऑल राउंड परफॉर्मेंस दे रही है कि मतलब कि वो डोमिनेट करके हरा रही है अब।
मतलब एक लगा नहीं अब हम्म
एक बस ऑस्ट्रेलिया की वो जो स्टार्टिंग के तीन विकेट थे उनको पूरे अभी तीन मैचों में छोड़ दिया जाए उसके सारे डोमिनेट किया है।
आ, आ, वही तो है, एक वही तो डर लगता है इंडिया के साथ, जाते हैं तो एक साथ जाते हैं ना यार इनके तीन, मतलब
उन तीन विकेट के बाद भी डोमिनेट किया ऑस्ट्रेलिया के साथ भी। हम्म मतलब कि इंडिया की टीम का माइंडसेट तो ऐसा था कि बस नेस्त नाबूद कर देना इन्हें।
अबे जबकि मतलब
और पाकिस्तान का टीम पाकिस्तान का टीम का था दो सौ अस्सी रन बनाने हैं और मैच जीत जाना है।
मतलब आज हाँ और ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान ना मतलब उनको लग गया था स्टार्टिंग में एक सौ इक्यानवे जैसी वो बचाने आए, उनको पता था कि वो नहीं जीत रहे हैं। और पहली जब बॉल पे रोहित शर्मा ने ऐसी ओपनिंग कर दी, तब तो फिर बच्ची कुची अफरीदी तीसरे बॉल से शॉर्ट पिच पे आ गया भाई।
ओ भाई कमर तोड़ दी। हम्म और आज देख रोहित शर्मा तो पिटाई कर ही रहा था।
तो
शुभम गिल ने भी तीन चार शॉट मारे बढ़िया एकदम मिडल से।
ओ वो तो उसका बेचारे का लक रह गया, नहीं तो ये तो वो है ना उसका ससुराल टाइप का है एक तरीके से, यहाँ तो वो घर जमाई है एक तरीके से, है तो वो पंजाबी, पर है वो अहमदाबाद का एक तरीके से भाई, सौ के ऊपर की average lucky ground लक्की ग्राउंड है।
हम्म यस गुजरात टाइटंस हम्म होम ग्राउंड है उसका तो ये। जितने शॉट मारे उसने तगड़े मारे और वो जब आउट हुआ वो शॉट भी अच्छा ही था बस वो हम्म, थोड़ा डायरेक्शन गलत हो गई थी।
हम्म पांड्या की बात नहीं हुई भाई, पांड्या पांड्या।
पांडे पे आते हैं रुक जाओ और फिर और फिर रोहित शर्मा रन बना रहा था ठीक है?
अंडररेटेड बॉलर हमारा। हम्म हाँ
जब गिल आउट हो गया और विराट कोहली आया।
हाँ।
विराट कोहली ने कवर ड्राइव मारी अपनी मस्त मस्त ठीक है?
ओ भाई हाँ हाँ।
कि जब विराट कोहली आउट हो गया उसके बाद भी डर नहीं लगा कि मैच हार जाएँगे। या फिर कुछ हाँ, बिल्कुल जरा सा आया था पर ऐसा नहीं लगा कि मैच खत्म हो जाएगा।
थोड़ा सा आया था फ़ेज़। नहीं, विराट कोहली तो विराट कोहली है।
कि हाँ अब तो मतलब कि ये था कि सेफ़ है हम। विराट कोहली हम्म।
चेजिंग का टाइम था ना, इसलिए लगा कि हाँ थोड़ा सा डिप आया है। नहीं तो फ़र्स्ट इनिंग होती तो भाई रोहित जिस फॉर्म में खेल रहा था तो लग रहा था कि यार पाकिस्तान वहन एक सौ नब्बे क्यों बनाए इन्होंने, दो सौ तो ये अकेले बनाने के मूड में था आज रोहित।
<laughs> रोहित शर्मा हर एक मैच में दो सौ बनाने के मूड में आ रहा है।
तो आज तो मतलब वो तो भाई वो बॉलें कम पड़ जा रही हैं या पता नहीं वो बोर हो जा रहा है, सिंगल उसका भगने का मन नहीं करता।
और रोहित शर्मा के थोड़ा मैं मतलब कि इतना बड़ा फ़ैन बॉइंग नहीं करता पर
जिस दिन वो फ्लो में होता है।
पर आज आज मतलब कि अभी जैसे वो रन बना रहा था मैं स्टैट्स देख रहा था एक कि उसने World Cup में सात सेंचुरी बना दी है।
हाँ, आज आठवीं रह गई यार।
ठीक है आज आठवीं लग जाती वो तो चूक गया बेचारा।
हम्म
सात सेंचुरी उसने उन्नीस इनिंग्स में बनाई है।
हम्म अनबिलीवेबल है।
सचिन तेंदुलकर ने बनाई थी छः चौवालीस इनिंग्स में।
चौवालीस में। और भाई ये तो मतलब
मैं सोच रहा ओ भाई ये तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ है।
ये मतलब यार इस
मतलब no disrespect to Sachin Tendulkar but still
हम्म ये तो वही है भाई 2011 में भी आ सकता था पंद्रह में तो था आई थिंक हाँ पंद्रह में था उन्नीस में तो थर्ड World Cup है इसका एक World Cup इसका मिस हो गया है। इवन ये आज से थोड़ी है।
और विराट कोहली ने आज इसलिए रन नहीं बनाया कि आज तो टीम को इतनी ज़रूरत नहीं थी।
वो आज भाई मज़े में था वो आज मूड में था कि वो मतलब क्विक फायर कर दे बिल्कुल ही मतलब ना।
बड़े मैच में बनाएगा वो ये बड़ा मैच नहीं था। हम्म और तुमने देखा वो भी बॉलर ने आउट नहीं किया उसे उसका भी शॉट अपने वही था हाफ़ हार्टेड टाइप बैट पे नहीं आया।
वो खुद हुआ है और वो भी ना सही बताऊँ तो रोहित बिल्कुल रोहित जिस फॉर्म में था भाई उसको लगा कि <laughs> सही में ये तो ऐसा हो रहा है कि मतलब मतलब बिल्कुल ही ओवर शेडो हो रहा है कर रहा है रोहित मेरे को मतलब।
हम्म। हैरिस रॉफ ने किसी को एग्रेशन दिखाया था आज मैच में किसको दिखाया था? श्रेयस अय्यर को।
तो पप्पा ने जवाब भी तो दिया था फिर।
हाँ हाँ किस पर किसे दिखाया था वो?
श्रेयस अय्यर था और सीधी डिफेंस पे उसने बॉल फेंकी वापस।
अच्छा अच्छा हाँ हाँ थ्रो मारा था उसने।
पता नहीं कुछ तो कुछ तो करा उसने फिर उसके बाद। आज बैटिंग पे नहीं आया क्या हारिस रऊफ?
हम्म, फिर फिर रोहित शर्मा ने उसे दो छक्के मारे एक सामने का और भाई और कवर्स के ऊपर से भाई साहब।
वो जो उसके पुल शॉट्स हैं यार रोहित शर्मा ऑर्गेजम दे देते हैं मतलब क्रिकेट वालों को तो मतलब बहन मतलब हैं।
अच्छा पुल शॉट भी भाई। <laughs> ओ भाई मैंने लिख रखा है कि रोहित शर्मा के हाँ कि Rohit Sharma की पुल शॉट
मैं बता देख तू भी खेलता था क्रिकेट हम दोनों को ऑर्गेज्म आते हैं उससे मतलब बात सही है दम है कमेंट में लिखो भाई कि जिसको आते हैं ऑर्गेज्म दोनों ने दिया है ऑर्गेज्म विराट कोहली ने भी एक दे दिया।
शॉट गैजम ओ भाई साहब। Short gasm short gasm pull gasm pull gasm pull gasm
हाँ आज शुभन शुभमन गिल भी था मूड में देने के पर थोड़ा सा रह गया।
बस पूरा लंबा नहीं खेल पाए।
ये बांग्लादेशी तुम्हें ले लेगा वो देख के थोड़ा <laughs> मूड में आ गया वो।
हम्म। पर मुझे लग रहा है इस World Cup में Rohit Sharma एक ना एक दो सौ ज़रूर बना देगा।
मेरे को भी लग रहा है वो भाई उसका आखिरी है बेचारा सैंतीस साल का हो गया है।
हम्म।
जाने वाला बीवी बड़ी रखी है।
तुझे क्या लग रहा है अगर World Cup खेलेगा कोहली?
यार कोहली तो कुछ भी कर सकता है यार कोहली कुछ भी कर सकता है।
हम्म।
हालाँकि मेरे को लगता है सेल्फ रिस्पेक्ट के थ्रू वो नहीं खेलेगा।
और तुझे पता है जब दो छक्के मारते Rohit Sharma ने स्टार्टिंग में कोहली ने भी फिर दो चौके मारते एक ही ओवर में तो मोहम्मद कैफ बोलता ये हाईलाइट नहीं चल रही है।
हाँ। हम्म। हम्म।
<laughs> कमेंट्री में अबे भाई।
अब मेरे को लग रहा था ना आज वो पहले से ही पर्चा बना के आए हैं कि अच्छा हारिस रऊफ भाई मतलब एंट्री घुसते ही पेल रहे थे घुसते ही मतलब आने भी नहीं दे रहे थे मतलब है ना पहली नवाज़ आया पहली दूसरी पे पेल दिया शाहीन अफरीदी को पहली पे पेल दिया हारिस रऊफ दूसरी बॉल पे छक्का इतना तगड़ा वो छक्का भाई मतलब कुछ शॉट्स होते हैं ना मतलब उसका पुल शॉट ऐसा है जैसे विराट कोहली का वो है ना सीधा उसने जो पाकिस्तान के अगेंस्ट मारा था हारिस रऊफ को।
हम्म। भाई साहब। हम्म हम्म हम्म
यार ये तो रो देंगे यार ये तो होटल में जाके वो तो थोड़ी इज़्ज़त बचा दी श्रेयस अय्यर और धीरे खेल के Economy सुधार दी इनकी। नहीं तो बेटे वो टिक जाता और उसके सौ पार हो जाते और इन्होंने ढाई सौ रन अगर बना दिए होते ना गलती से।
हम्म हम्म,
<laughs> रोहित आज बम्बू दे देता सब रैंकिंग नीचे चली जाती पीछे बिल्कुल ही। आज शुभमन का लक रह गया थोड़ा सा
क्या लगता क्या लगता है पाकिस्तान कितना लंबा जाएगी इस टूर्नामेंट में?
जाएगी लंबा जाएगी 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 क्योंकि भाई देख पाकिस्तान तो पाकिस्तान ही है।
सेमीफाइनल तक जाएगी सेमीफाइनल क्वालिफाई कर जाएगी। पाकिस्तान का नेक्स्ट मैच नेक्स्ट मैच किससे है?
इनकी जो वो है ना कुदरत का कानून और कुदरत का निज़ाम इनके फेवर में आ जाता है यार।
<laughs>
हैंचो नीदरलैंड साउथ अफ्रीका को हरा देती है।
ओ अच्छा।
समझ रहा है ये फाइनल चले जाते हैं अचानक से ये चले जाएँगे देख लियो तू और सेमीफाइनल में जाएँगे वापस फिर। और क्या पता भाई लिटरली अनप्रेडिक्टेबल है।
मुझे मुश्किल लगता है। मुझे लगता है कि New Zealand South Africa India या ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड में से एक।
हाँ। देख यार इंडिया से हारना तो इनका फिक्स था ना वो तो हम कितना भी हाइप बना ले पर अंदर अंदर तो सबको पता था कि ये
ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड में से कोई एक। पाकिस्तान नहीं लगती मुझे। क्योंकि पाकिस्तान मुझे पता क्यों नहीं लगती? क्योंकि देख, जैसा वो आज खेली यार डिजर्व नहीं करती क्वालिफाई करना।
हम्म।
न्यूजीलैंड कितना अच्छा खेल रही है, साउथ अफ्रीका कितना अच्छा खेल रही है। इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया तो शहर यार दया आ रही है उन पे।
ऑस्ट्रेलिया कैसा खेल रही है? अगला मैच किसका है पाकिस्तान का?
<laughs> एक मुझे अफ़गानिस्तान टीम पे दया आती है और अभी मुझे हाल ही में ऑस्ट्रेलियन टीम पे दया आ रही है।
अरे यार। और उनको रुला रुला के पता नहीं क्यों हराते हैं अफगानिस्तानियों को बेचारों को यार मतलब वो भाई डेढ़ सौ रन से हराओ जैसे पाकिस्तानियों को हराते हो चार रन आठ रन और ये पाकिस्तानी ज़्यादा हराते हैं उनको बेचारों को।
हम्म।
बॉलर भी मार जाते हैं इनके नसीम शाह भी छक्का मार जाता है उन पे बेचारों पे।
अरे यार वो मैच कितना तगड़ा था ना इनका भाई साहब।
विराट कोहली वर्सेस ये नवीन।
नहीं नहीं मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो तो आखिरी छक्के की न, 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 वो नसीम ने आखिरी बॉल पे मारा था भाई साहब।
अबे यार मेरा मूड खराब हो गया। क्योंकि उसमें लड़ाई हो गई थी याद है? अफ़गानिस्तान भिड़ गई थी उससे बहुत ज़्यादा ही हाथापाई टाइप हो गई थी उनमें तो।
हम्म हम्म फुल फाइट हुई थी उस मैच में।
ये पिटने भी चाहिए यार, दो चार हैं थोड़ा।
अगर तुम्हें ना पता हो तो इन वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का एक मैच हो तो बहुत क्लोज हल्के सी क्लिप डाल देंगे हम ये देख लो।
ये वर्ल्ड टी ट्वेंटी की बात है।
हम्म।
वर्ल्ड टी ट्वेंटी की बात है। बाकी भाई इनके हारने का कारण तेरे को पता है? तो तेरे हिसाब से क्या है तू बता।
इनके हारने का कारण?
ये जो हारे हैं आज वर्ल्ड चैंपियन नंबर टू नंबर दो टीम है ओडीआई की।
इन्हें हराया गया है। इन्हें इन्हें हराया गया है।
साजिश है क्या?
नहीं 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 इंडिया ने हराया है इन्हें बाहर से।
फिक्स था match? India wants to know बेटी चोद <laughs> फिक्स था तो बताओ। मैंने अपने छह घंटे दिए आज।
इंडिया ने इन्हें पेला है बहुत तगड़ा। इन, इंडिया के सामने कोई टिक रहा है क्या भाई? मैं सही सही बता रहा हूँ भाई इंडिया के सामने कोई नहीं टिकवाने वाला पूरे World Cup में एक New Zealand है बस जो मुझे थोड़ी सी डर लगता है।
यार वो
पर इंडिया ये World Cup सही में एक तरफा जीतने वाली है एक तरफा भाई।
मेरे को भी यही लगता है यार मतलब मतलब आज सपोर्ट भी गजब आया था इंडिया का मतलब गजब इसको कहते हैं ना क्या सॉकर क्या बेसबॉल क्या लोड़ा लहसुन बहनचोद कोई भाई कोई कंपैरिजन नहीं था मतलब।
हम्म।
और मतलब अब लगता है ना जैसे अभी तू टी ट्वेंटी अगर वर्ल्ड रैंकिंग देखेगा तो भाई सत्तर से ऊपर टीमें हैं सत्तर से ऊपर कंट्रीज़ हैं।
हम्म। हम्म।
ओडीआई में भले से बीस पच्चीस हैं टेस्ट में दस बारह ही हैं।
हम्म हम्म
टी ट्वेंटी में अस्सी से ऊपर हैं जिस लेवल का ये आज भाई वीडियो तो ऑल ओवर वर्ल्ड जाती है सोशल मीडिया पे।
हम्म।
डब्ल्यू डब्ल्यू ई प्रमोशन कर रहा है इंडिया के लिए।
वही इंडिया बहुत बड़ा हब होने वाला है।
डेडिकेटेड वीडियो आ रही है।
अब तो ये देख
और क्रिकेट ये होने वाला है बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट जनरेटर मतलब ऐसा कुछ।
अब तो ये देखना 2028 के ओलंपिक्स में भी आने वाला है क्रिकेट।
ओ भाई खबर तो है, काश आ जाए।
एशियन गेम्स में आ चुका है।
एक गोल्ड तो आएगा कम से कम पक्का हो जाएगा।
नहीं बहुत गोल्ड आएँगे भाई मतलब इंडिया के अब देख इस बार भी सबसे ज़्यादा मेडल्स लिए इंडिया एशियन गेम्स में।
मतलब अरे मतलब उसका कह रहा हूँ मैं, क्रिकेट का एक गोल्ड तो पक्का ही है।
एक और एक पक्का ही है भाई नहीं इंडिया नहीं हारने वाला।
हाँ।
और जब और जब मैं सोचता हूँ इसकी वैल्यू कितनी होती है ओलंपिक्स की क्रिकेटर्स को कितना प्राउड फील होगा मतलब कि ये World Cup के लेवल का ही है।
और एक वुमेन्स का भी लगा लो। यार
एशियन गेम्स जब जीती इंडियन टीम तो जब उनके गले में मेडल डालते थे कितनी अच्छी फीलिंग आ रही थी मतलब वो वैल्यू प्रोवाइड करता है कि तुम एशिया में टॉप पे हो।
सही बात है। यार वो तो और जो भी ट्रेंड जा रहा है ना इंडिया में स्पोर्ट्स का उसको देख के लगता है कि भाई ये जैसे आईपीएल यार एक नई चीज़ दिखा सिखा दी पूरे वर्ल्ड को।
हम्म।
लीग लीग कराने की। आज देखना तू हर दूसरी में अमेरिका तक लीग करा रहा है है ना?
हम्म और हम्म और इसमें सबसे बड़ा हाथ इंडिया का ही है क्योंकि देख सचिन तेंदुलकर शोएब अख्तर वगैरह खेलने नहीं गए थे कि यूएस में ऑल स्टार्स टीम करके।
हाँ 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 शेन वॉर्न और इसकी वाली।
ये बहुत पहले से प्रमोट करते आ रहे हैं। अब ओलंपिक्स किधर है? अमेरिका में?
नहीं वेस्ट वेस्ट इंडीज के भी जो आधे वो है ना तेरे जो आइलैंड पड़ते हैं वो अमेरिकन रीजन में पड़ते हैं तो यूएसए में पहले भी मैच होते थे।
हम्म हम्म। हाँ पर जो प्रोमो जो इंडिया में दिखने लगा जो वर्ल्ड लेवल पे दिखने लगा वो उसके बाद दिखने लगे।
हाँ हाँ हाँ।
फिर अभी 2024 का वो टी ट्वेंटी World Cup भी ए, वो वो यूएसए और वेस्ट इंडीज में आने वाला जो World Cup है।
व्यूज़ हाँ। आने वाला। अच्छा ये भी है।
ठीक है? अब 2028 का ओलंपिक्स।
भगवान बस वेस्ट इंडीज क्वालिफाई कर जाए।
अब तो ऐसे देख कि अब क्रिकेट वर्ल्ड लेवल पे जा रहा है।
मैं वही तो बता रहा हूँ टी ट्वेंटी का चला गया।
अब इंडिया अब इंडियन प्लेयर्स हर एक टीम में खेलेंगे।
नेपाल वर्सेस मंगोलिया नहीं देखा?
अबे भाई मैंने उस पर बात करी है एक पॉडकास्ट में इतने दुखी मन से।
मैंने कहा यार मैं बॉलर होता मैं मंगोलिया की तरफ़ से खेल लेता भाई इतने तो नहीं पढ़ने देता मतलब।
अरे यार इतने रिकॉर्ड टूटे ना बड़ा दुख हुआ खैर छोड़ अगर तुम्हें ये देते
अबे वुमेन्स टीम ने मारे चार सौ उन्नीस रन आज।
कहाँ पे?
चार सौ उन्नीस रन।
कहाँ पे?
इसमें यार इंटरनेशनल मैच में किस किस के बीच था? <laughs> अभी आज आजकल का मैच है भाई सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं।
हम्म।
इससे पहले का था सऊदी अरेबिया के अगेंस्ट मारे थे 328 रन किसी ने।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
400 के ऊपर रन मारे हैं भाई 20 ओवर में। तो भले से मैं कहता हूँ कितना भी स्टैंडर्ड लो हो भाई इंडिया का भी देखा जाए फुटबॉल में अभी भी सत्तर पचहत्तर है ना रैंकिंग बहुत पीछे है बहुत पीछे है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। पर पर अब ग्रो कर रहा है इतना ज़्यादा।
बट फिर भी अंडर हंड्रेड भी एक बड़ी बात। हाँ ना बढ़ रहा है ना धीरे धीरे क्यों बढ़ रहा है?
हम्म।
क्योंकि दिख रहा है कि भाई फुटबॉल में पैसा है।
हम्म।
दिख रहा है कि भाई नेमार की एक डील जाती है दो सौ बाईस मिलियन की तो है पैसा।
हम्म।
इवन क्रिकेट से ही बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे ही ना क्रिकेट ग्रो कर रहा है इन छोटे मोटे एसोसिएट नेशन में।
हम्म हम्म हम्म।
पीएनजी जर्सी ये सारे हांगकांग।
वही वही। और फिर ओलंपिक्स में क्रिकेट जब आ, अगर आ जाएगा तो इंडिया में कितनी व्यूअरशिप बढ़ेगी बाकी गेम्स के लिए भी क्योंकि वो ओलंपिक्स देखेंगे फिर क्योंकि अभी व्यूअरशिप बहुत कम है फिर बाकी गेम्स में भी स्पोर्ट्स में भी पैसा घुसेगा तो ऐसे सारे स्पोर्ट्स ग्रो करेंगे।
हम्म। हम्म बिल्कुल देखेंगे। और कभी तूने नोटिस किया है कि ऐसा कोई स्पोर्ट्स नहीं है जो मतलब क्रिकेट से बेहतर जो बिल्कुल बना ही ब्रॉडकास्टिंग के लिए हो। कभी तूने नोटिस किया है?
हम्म।
एक सिर्फ़ क्रिकेट ऐसा स्पोर्ट्स है जिसमें हर एक ओवर के बाद ब्रेक होता है।
हम्म।
फुटबॉल में नहीं होता, बेसबॉल में नहीं होता, बैडमिंटन में नहीं होता, बॉलिंग में नहीं होता, चेस में नहीं होता, कोई सा भी गेम देख ली, ये बना ही है कॉमर्शियलाइज गेम के लिए।
ओ हाँ। अच्छा हाँ। हाँ हाँ हाँ। ओ। क्योंकि तुम कितने एड्स आ रहे हैं हर एक ओवर के बाद।
अब ये चीज़ ये चीज़ 1900 में तो लोगों ने नहीं देखा होगा, उनको उस समय तो ऐड, पर भाई ये नेचुरल है, क्रिकेट गेम ही है पैसा कमाने के लिए।
हम्म।
और आज ना इंडिया की पावर 3.4 करोड़ थी भाई हॉटस्टार की व्यूइंग, उसने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। तो ये क्रिकेट को इंडिया ना एक अपने आप को ग्लोबल पावर की तरह भी यूज़ कर सकता है, सबसे बड़ा हब।
ओ भाई और सबसे पहले पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलना बंद।
भाई पिज़्ज़ा बिकते हैं ढाई सौ तीन सौ का एक स्टेडियम के अंदर।
हम्म, और हर एक ओवर के बाद एड्स बाउंड्री पे एड्स लोगोस ही लोगोस टी शर्ट ओ भाई सब इतनी
अब तू सोच, फुटबॉल के तूने कभी पिच के ऊपर देखा है किसी कंपनी का स्पॉन्सर का कभी वो देखा है बना हुआ?
हम्म हम्म हम्म
कभी नहीं देखा होगा। उसमें देखा होगा तूने, देखा होगा तूने।
ग्राउंड में बने रहते हैं।
अब वही है, ये स्पोर्ट्स ही ऐसा है कि भाई अभी तक तो कुछ एक्सप्लोर नहीं हुआ। हम
टॉस भी स्पॉन्सर होता है वीवो से।
कोहली के कंपैरिजन में बाकी एथलीट्स की तो यार बास्केटबॉल वालों की तो इनकम देख, उनकी इनकम देख, जबकि उसके मुकाबले इनकी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए क्रिकेटर्स की।
हम्म हम्म। कैमरे देख लेना चल रहे हैं क्या?
जितना हमारा व्यूअर टाइम है भाई, ये तो प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं होता व्यूअर का।
वो वाला वो वाला।
लोग कहते हैं कि क्रिकेट सेकंड पे आता है सॉकर के बाद, अगर प्रॉपर कराई जाए ना तो मैं कह रहा हूँ ना कि भाई, क्योंकि फुटबॉल का हम किस चीज़ से जांचते हैं भाई, कि सिर्फ जो मेन लीग्स होती हैं उनका देखा जाता है।
हम्म। और इसके पीछे ये फैक्टर भी तो है कि यूरोप यूरोपियन जो है वो हमारे स्पोर्ट्स को इतना तवज्जो ही नहीं देते।
घंटा। जो जो यूरोप के जो लोकल लीग्स है ना भाई वो तो फ़ेमस है ना कुछ कुछ La Liga World Cup FIFA इनको हटा दे।
हम्म। हम्म।
जो फ्रेंडली गेम होते हैं भाई उनकी नहीं जाती व्यूअरशिप इतनी।
हम्म।
नहीं जाती कंपेयर कर लियो। वो ऑल ओवर देखा अब भाई उनकी लीग ही तो इतने American Open Brazil Open South American Open इधर से फिर ये भी कराते हैं यार इंडिया में ही होते हैं फुटबॉल के तो इतने अब तो बाहर वाले भी आने लग गए इंडिया खेलने।
हम्म। वही। ओ भाई साहब इंडिया राज करेगा क्रिकेट पे और अगर क्रिकेट बस ग्लोबली ग्रो करे पर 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 इसकी एक रुकावट है फिफ्टी फिफ्टी ओवर क्रिकेट।
तो करेगा भाई ये ये आईपीएल हम्म। हम्म हाँ यार ये स्लो थोड़ा हो रहा है।
क्योंकि चल फिफ्टी फिफ्टी ओवर के फ्यूचर के ऊपर बात करते हैं कि क्या फ्यूचर है।
अब पहले ये World Cup पे देख तू स्टार्टिंग कैसे हुई है इस World Cup की? कुछ एक्साइटमेंट लोगों में हुई नहीं।
हम्म सीट्स खाली।
मैं क्रिकेट का ना टेस्ट मैच भी देखता हूँ खासकर जबकि बाहर हो इंडिया मतलब ऑस्ट्रेलिया में हो New Zealand में सेना कंट्रीज़ में खासकर ठीक है?
हम्म। हम्म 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 हम्म
बट कसम से बता रहा हूँ जिस दिन पहला मैच हुआ ना मेरे को पता भी नहीं था कि मतलब क्या स्कोर चल रहा है कौन प्लेइंग इलेवन है क्या टॉस हुआ।
हम्म।
इंटरेस्ट ही नहीं आया। आदत हो रखी है कि भाई है ना कि बढ़िया वो होगा कुछ ओपनिंग सेरेमनी होगी कुछ बढ़िया तैयारी की होगी। कुछ ही नहीं मतलब बिल्कुल डिसअपॉइंटेड ऊपर से क्या हो रहा है कि वही तो मैं कह रहा हूँ।
ओपनिंग सेरेमनी नहीं हुई। और फिर साले आज के मैच से पहले ओपनिंग सेरेमनी करवा रहे हैं मतलब गाने गज रहे हैं।
बता यार।
बस वो लाइट टेलीकास्ट इन्होंने इसलिए दिखाया क्योंकि उन्हें बैकलैश मिलना ही मिलना था।
मतलब एक हॉकी का भी एक हॉकी का भी World Cup होता है ना उड़ीसा में तो भाई इतनी सुंदर वो होती है ओपनिंग सेरेमनी होती है कॉमनवेल्थ की ओपनिंग सेरेमनी सबको याद है।
हम्म। ओपनिंग सेरेमनी अबे भाई। हम्म।
दिल्ली गेम्स की जो बैलून लगा था कितने करोड़ों का ये वो।
हम्म हम्म हम्म
भाई उसका उससे क्या होता है रौनक बढ़ती है। चाइना ने कराया अभी एशियन गेम्स ओपनिंग सेरेमनी देखो तुम उसकी ओलंपिक्स में देखो उन्होंने कोविड के बीच में इतना सुंदर करवा दिया।
हम्म हम्म। नहीं इंडिया की क्रिकेट टीम जितना अच्छा ग्राउंड पे खेल रही है ऑर्गेनाइजिंग टीम उतना ही बाहर बेकार खेल रही है।
पता नहीं क्यों कुछ कुछ लग रहा है पहले अफ़गानिस्तान ने बोला कि ग्राउंड की कंडीशन ठीक नहीं है धर्मशाला में राशिद खान ने पता पोस्ट मैच क्या बोला कि आज मुझे मैच हारने का इतना दुख नहीं है मुझे इस बात की खुशी कि हमारा एक भी प्लेयर इंजर्ड नहीं हुआ डाइव मारते वक्त।
वो धर्मशाला में उसने स्लाइड मारी वो गड्ढा ही हो गया। ओ।
ये अपने आप में एक दुनिया के सबसे अमीर जो रिचेस्ट बोर्ड है उसके लिए एक काफ़ी गलत चीज़ है मतलब नेगेटिव वे में।
हम्म।
तो वही है कि हम बेसिक्स पे थोड़ा ध्यान नहीं दे पाए बाकी तो ऑल ओवर तो देखा जाए तो ठीक है।
नहीं यार देना तो चाहिए था ये छोटी मतलब ये तो बहुत बड़ी गलती है छोटी नहीं बहुत बड़ी गलती है।
ये बहुत बड़ी गलती है यार उसका लाइफ है लाइफ मतलब उसकी क्रिकेट लाइफ में यही होता है एक घुटना गया तो ख़त्म ही है करियर।
हम्म।
अभी तो मुजीब की उम्र ही क्या है इक्कीस बाईस का है नंबर छः का बॉलर है रैंक का तो वही है और वही है थोड़ी उसमें दिक्कत आई है ओपनिंग सेरेमनी काफ़ी फीका फीका रहा और एक और प्रॉब्लम जो रही है
वही एग्जैक्टली और इसके पीछे अब जो सीट्स खाली चल रही है ग्राउंड में इसके पीछे मेरे को तो मेन रीज़न ये लगता है कि अब आठ घंटे आठ घंटे या दस घंटे ग्राउंड में जाना हर किसी के लिए आसान नहीं है और वहाँ पे खड़े रहना धूप में।
हाँ यार। और ये तो मेरे भाई सिर्फ़ अंदर घुसने का फिर उसको एंट्री एग्जिट ये वो पूरा दिन है।
हम्म हम्म हम्म। मतलब एक दिन आप अपने एक मैच के लिए
हम्म।
बहुत मतलब मुश्किल होता है देना।
India Pakistan तो चल वर्थ इट था।
अब टी ट्वेंटी में क्या होता है कि तुम्हें तीन घंटा जाना है।
हम्म तीन घंटा जाना है।
तो क्रिकेट मतलब फिफ्टी फिफ्टी ओवर का मतलब क्रेज ऐसे ही खत्म हो जाएगा क्योंकि अब लोगों को short term short term short time में एंटरटेनमेंट चाहिए।
वही है कि है ना।
और फुटबॉल इतना फ़ेमस क्यों? क्योंकि नब्बे मिनट का गेम है साला खत्म हो जाएगा।
और एक बात बताऊँ जो क्रिकेट देखने वाले हैं वो भी नहीं देख रहे हैं भाई इस बार तो मतलब अपने यार दोस्त जो पहले बैठते थे सब देखते थे या इवन हमारे भाई वाई रिश्तेदार भी सब बहुत कि भाई क्या स्कोर हुआ।
हम्म हम्म। कि हाँ मैच देखे। इससे ज़्यादा क्रेज आईपीएल में रहता है।
अबे नाई के शॉप में हमेशा चलते रहता था रेडियो पर इतना कुछ हो नहीं रहा।
हम्म।
आज भी पटाखे बहुत कम फूटे हैं वैसे नॉर्मली।
वही।
नहीं तो भाई इंडिया तो श्रीलंका से जीत जाए।
आज ग्राउंड में पटाखे फूटे हैं।
आज तो उनकी बजाई है <laughs> लाल कर दिया है इनको फोड़ फोड़ के।
अब मतलब कि अब मैं तो बोलता हूँ कि अब ये कोई मतलब कि पाकिस्तान के साथ मैच है तो हाँ ठीक है हो रहा है।
थोड़ा एक तरफा हो गया और एक बात बताऊँ दुख इस बात का भी है ना आज की यार मेन सस्पेंस तो खत्म हो गया जो World Cup का था जिसका सब वेट कर रहे थे अब आगे।
हम्म। इनका हेड कोच क्या था कि अब हम फाइनल में मिलेंगे इनसे। मैं क्या हाँ फाइनल में मिलोगे तो।
कौन पाकिस्तान कह रहा?
पाकिस्तान की मतलब कोई मैनेजमेंट से।
चोद गांड फटे तो फटे नवाबी ना घटे भाई इनका तो मतलब अलग ऐसा जाता है।
हम्म।
<laughs> मतलब ओबामा नहीं तो ओसामा कोई तो बचा ही लेगा।
और पता है अभी मुझे और मुझे ये समझ में नहीं आता कि बाबा <laughs> और मुझे ये समझ में नहीं आता कि ये बाबर आज़म को विराट कोहली से कंपेयर क्यों कर रहे हैं।
ये मत डालियो। अरे क्यों करते हैं? कौन है वो लोग? कहाँ से आते हैं लोग?
पता नहीं भाई कोई कंपैरिजन है ही नहीं क्योंकि विराट कोहली यार सो मच विराट।
यार अब मैं विराट का स्टैट्स बताता हूँ तेरे को।
मैन सोलह रन बनाए उसने आज कुछ फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि हमें पता है भाई।
विराट का तो भाई ऐसा है कि मतलब यार उसका तो कोई भी स्टैट्स मतलब ऐसे उठा लेगा ना अगर उसका इतना लंबा करियर है कोई सा भी एक हिस्सा उठा लेगा ना तो मतलब कोई कंपैरिजन तब भी नहीं है।
हम्म।
मतलब कि अगर चेजिंग का पार्ट उठा ले उसके सौ उठा ले वो बांग्लादेश इनके साथ खेलता नहीं है वो।
अरे भाई अकेला मैच जीताता है यार बंदा। बाबर आज़म को तुम बाबर आज़म को तुम हमारे गिल से कंपेयर करो और गिल फिर भी ऊपर निकल जाएगा क्योंकि उससे छोटा है है ना?
क्यों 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 गिल ने क्या गलती करी है?
गिल ने गलती नहीं करी अगर तुम करना भी चाहते हो तो गिल के साथ अच्छा ठीक है।
नहीं सारा का सारा माल पटाया उसने।
<laughs>
सारा छोटी बात है सब लूट लेगा सारा का सारा।
किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते तुम हमारी Indian cricket team में।
पता है किसका हाथ है उसके सर पे?
Nobody is matchable compare Babar with compare Babar with Shardul Thakur.
Shardul Thakur नहीं उसके अगर सही में कंपैरिजन की जाए ना उसकी बैटिंग स्टाइल को लेके तो केन विलियमसन ठीक है।
Kane Williamson भी अच्छा अच्छा हम्म।
वो बहुत ऑर्थोडॉक्स है वो भी सत्तर पचास खेलता है ये भी सत्तर पचास खेलता है वो भी छक्के नहीं मारता ये भी छक्के नहीं मारता है। वो ये बेचारा इंजर्ड होके टीम के लिए बाहर खेल जाता है ये साला अंदर ही रहता है।
चल। चल ठीक है अब ये बता लास्ट सेगमेंट करते हैं कि सबसे डिसअपॉइंटिंग टीम तुझे कौन सी लगी है?
आ, आ, अभी तक मुझे अफ़गानिस्तान ने डिसपॉइंट किया है।
हम्म।
मेरे को लग रहा था एक आग अपसेट तो देगी।
अच्छा कि ये बड़ी टीम को हरा देगी।
मैं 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 एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अभी भी कर रहा हूँ पर पहले दो मैच वो थोड़े
खैर अभी तो बहुत बड़ा टूर्नामेंट नौ नौ मैचेस है छः मैच बचे एक एक टीम के।
श्रीलंका से भी थोड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ क्योंकि भाई अगर नहीं मैं बिल्कुल नहीं हूँ मैं चाह रहा था क्योंकि जिस हिसाब से उसके कैप्टन ने कहा ना जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी सबसे पहले नहीं मिचेल मार्श।
मैं बस ऑस्ट्रेलिया से हूँ थोड़ा दया भाव है उनके प्रति। हम्म। पैट कमिंस ने। हम्म।
मिचेल मार्श जब पूछा गया कि भाई आप मतलब कहाँ देख रहे हो ऑस्ट्रेलिया को तो उसने कहा था हम तो फाइनल हमारी बुक है बस सामने वाली टीम का फिक्स होना बाकी है।
हम्म। <laughs>
मैं तो उसी दिन से लग गया था भाई कि ऐसे जो कोहली तो नहीं बोलता, धोनी ने तो कभी नहीं बोला, और तो किसी ने नहीं बोला।
हम्म।
इनका तो होना चाहिए, बहुत जीत भी तो चुके हैं यार, इतने झाड़ बराबर कंट्री है, पांच पांच World Cup आप जीत चुके हो, घर जाओ। मुंह उठा के हर बार सेमीफाइनल फाइनल खेलने आ जाते हैं ये लोग।
वही।
वही है। नहीं ऑस्ट्रेलिया को मैं चाहता भी हूँ यार हारे थोड़ा है ना।
इंडिया का बिगेस्ट कॉम्पिटिटर कौन है World Cup में?
भाई देख अगर प्रैक्टिकली बोला जाए ना ऑन परफॉर्मेंस बेसिस तो मेरे को दिल से लगता है South Africa ले जाएगी इंडिया को।
South Africa नहीं ले जा पाएगी मेरे अकॉर्डिंग है New Zealand.
करंट बेसिस पे बोल रहा हूँ मैं सिर्फ, क्योंकि एक तरफा कर दे रहे हैं यार South Africa.
हम्म करंट बेसिस पे मैं भी।
ऑस्ट्रेलिया को तो ऐसे हराया जैसे उसको हरा रहे थे हांगकांग नीदरलैंड को।
<laughs>
भाई देख वेस्ट इंडीज ना क्वालिफाई नहीं की, एक तो ये रूल बहुत गंदा है World Cup का।
हम्म।
कुछ टीमों को आपको प्रायोरिटी देनी चाहिए यार, वेस्ट इंडीज डिजर्व करती है आना, उसको ऐसी लेटरल एंट्री दे दो यार।
नहीं यार।
मतलब सही बता रहा हूँ मैं, भले से यार एक बात बता, चैंपियंस ट्रॉफी में टॉप एट आती है कंट्रीज, World Cup में टॉप टेन कर देते हैं ये भाई, कम से कम बारह कर दो, एक साथ दो मैच तुम करवाते हो ना ऑल्टरनेट।
हम्म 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 अब से टीम बढ़ जाएगी हर एक World Cup में टीम बढ़ती जा रही है।
वेस्ट इंडीज तू जस्ट इमेजिन कर कि World Cup टी ट्वेंटी का World Cup हो रहा है और उसमें वेस्ट इंडीज नहीं है,
अबे यार, सही कह रहा है यार।
इमेजिन कर। और उसमें साली नेपाल क्वालिफाई हो जाती है दो मैच जीत के, क्वालिफायर जो एक राउंड होता है उसके पहले World Cup के, ये अनफेयर है भाई।
हम्म।
कुछ तो पास
और इतने बड़े बड़े प्लेयर्स दिए हैं यार इन्होंने पर छोड़ा वो तो फिर ये बोल देंगे कि लोग
हाँ मतलब वही है, एंटरटेनमेंट क्यों कम हो रहा है क्रिकेट से, क्योंकि भाई क्रिकेट को जरूरत है ऐसे एंटरटेनर्स की, Rohit Sharma जैसे जो माहौल बना देते हैं भाई अपनी बैटिंग से।
हम्म हम्म।
नहीं तो सौ तो रूट भी मारता है, कोई देखता है, कोई बात करता है ओडीआई में, कभी तूने सुना है रूट की कोई बात कर?
नहीं।
जॉस बटलर मारता है तो तूने सुना होगा कि भाई वो आड़े टेढ़े पीछे मारता है, इधर सूर्य कुमार मारता है तो खबर होती है, एक तो डिविलियर्स रिटायर हो गया।
हम्म। वही वही वही।
तो ये एंटरटेनमेंट क्वेश्चन ना जरूरी है।
या
स्टैट्स देखे तूने Rohit Sharma की आज, मतलब उसका कुछ कंपैरिजन वाले स्टैट्स आए हैं आज मार्केट में,
देखना कैमरे चल रहे हैं
मतलब ना मतलब ये थोड़े अनएक्सपेक्टेड से हैं, पर फिर भी तीन मैच Rohit Sharma भी खेला है, तीन मैच पाकिस्तान भी खेली है अभी तक World Cup में।
हम्म।
Rohit Sharma ने अभी तक ग्यारह छक्के मारे हैं, पूरी पाकिस्तान ने मिलके सिर्फ आठ मारे हैं, ठीक है।
<laughs> हम्म।
Rohit Sharma के ओडीआई सेंचुरी हैं तीन, है ना, डबल सॉरी डबल डबल सेंचुरी.
हम्म। अच्छा हाँ हाँ तीन डबल सेंचुरी है।
Pakistan में सिर्फ एक ही लगी है आज तक, फखर जमान की, पूरे पाकिस्तान में।
पता नहीं कैसे मार दी उसने भी यार।
वो जिम्बाब्वे के खिलाफ मारे थे ना, पता नहीं तेरे को, जिम्बाबर जिम्बाब्वे सब।
हाँ।
डेढ़ सौ प्लस स्कोर ओडीआईज में Rohit Sharma के पर्सनल आठ हैं, आठ ओडीआई में भाई, टेस्ट की नहीं ओडीआई के। पाकिस्तान के सारे मिला के सात हैं। तो मतलब ऐसा है कि बंदा अकेले ना पूरी टीम को हरा रहा है अभी एक टाइम पे, ये लेवल चला गया पाकिस्तान का।
हाँ।
बट वही बात है,
ओ भाई।
और विराट कोहली तो अभी उतरा भी नहीं कंपैरिजन में।
पाकिस्तान की वही बात है। अबे विराट कोहली तो आज इनकी फ़र्स्ट बैटिंग होती तो आज विराट कोहली भी देता, गिल भी देता, इनके चार सौ लगते हैं चूतड़ों पे।
पाकिस्तान की दो तीन टीमें लगेगी। हम्म।
और तीन सौ छप्पन तो खा के बैठे हैं अभी। अभी तो उस दिन राहुल मार नहीं रहा था।
हम्म।
तो तीन सौ छप्पन हो गए थे इनके। और अफरीदी तो मेरे को लगता है जानबूझ से एक दो बार गिरा भी है कि मैं निकल जाऊँ ग्राउंड से बाहर।
वही वही वही।
जाने नहीं दिया उसको बाबर ने।
इंडिया ने बहुत तगड़ा पेल दिया इसी बात पे हम ये एपिसोड एंड करते हैं। Hit that subscribe button guys like share भी कर देना। और कमेंट में बताओ तुम्हें
कर देना बिल्कुल। फेवरेट मोमेंट
तुम्हारे फेवरेट मूवमेंट तुम्हारी फेवरेट टीम तुम्हारी फेवरेट टीम ऑब्वियसली इंडिया ही।
पाकिस्तानी भी देखते हैं भोसड़ी वाले।
<laughs> थोड़े बहुत है दो तीन परसेंट है। तुम्हारी जो भी हो तुम मत लिखना।
अरे मैं बढ़वा दूँगा दो तीन परसेंट। चल गांड मारो।
चलो ठीक है okay bye bye guys bye.
बाय।